नमस्कार दोस्तों, मैं विजय तिवारी, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel the Books Society में, जहां हम आज की क्लास में सब्जेक्ट कोड BPSC 109 के चैप्टर नंबर 5 की चर्चा करेंगे, जहां हमारे चैप्टर का नाम है पार्टी सिस्टम यानी कि दलीय प्रणाली। तो यदि आपने चैप्टर नंबर 4 की वीडियो नहीं देखी है तो सबसे पहले उस वीडियो को जरूर देख लीजिए ताकि आपको इस चैप्टर को समझने में आसानी हो। जहाँ हर चैप्टर की तरह इस चैप्टर की भी एक प्रस्तावना दी गई है और इसके साथ साथ दलीय प्रणाली के वर्गीकरण के बारे में भी बताया गया है। तो देखिए, इससे पहले चैप्टर में शुरू करूं तो पहले आपको कुछ चीज़ें समझा देता हूं ताकि चैप्टर आपको इजी वे में समझ में आ जाए। देखिए, होता क्या है, किसी देश में एक ही पार्टी का सिस्टम है, जैसे चाइना। किसी देश में दो पार्टी का सिस्टम है, जैसे कि ब्रिटेन, अमेरिका। और किसी देश में बहुत सारी पार्टियों पार्टियां चुनाव में भाग लेती हैं और कोई एक पार्टी जीतती है, जैसे कि भारत। यहाँ पर बहुत सारी पार्टियां हैं। लेकिन ये ऐसा होता क्यों है? ये उस देश के पॉलिटिकल कल्चर से प्रभावित होता है कि उस देश की राजनीतिक संस्कृति कैसी है। जैसे कि हमारा देश विभिन्नताओं भरा देश है, यहाँ पर बहुत सारे धर्म, बहुत सारी जातियाँ, बहुत सारे क्षेत्र के लोग रहते हैं, बहुत सारी भाषाओं को बोलने वाले रह-, लोग रहते हैं। ऐसे में हर एक व्यक्ति ये चाहता है कि हम अपने वर्ग के व्यक्ति को वोट दें और वो सत्ता में पहुँचने के बाद क्या करे, हमारे लिए काम करे। इसलिए वो अपने राजनीतिक पार्टियों को बना लेता है। तो जिस देश में विभिन्नताएं जितनी ज़्यादा होंगी उस देश में पार्टी भी उतनी ज़्यादा होगी। तो राजनीतिज्ञों ने इसी विभिन्नता को देखते हुए पार्टी सिस्टम की व्याख्या की है और ये बताया है कि पार्टी सिस्टम को हम अनेक अनेक भागों में बांट सकते हैं। जैसे कि अगर कहीं पर एक पार्टी है तो एक दलीय व्यवस्था होगी, दो पार्टी है तो द्विदलीय व्यवस्था होगी, तीन पार्टी है तो बहुदलीय व्यवस्था होगी। इसके अलावा भी दलीय व्यवस्था को कई भागों में बांटा गया है, जहां इस चैप्टर में हम इसी चीज़ पर चर्चा करेंगे। तो चलिए चैप्टर की शुरुआत करते हैं। चैप्टर में सबसे पहले यहाँ से यहाँ तक यही बात बताई गई जो मैंने आपको बताई है। सबसे पहले चैप्टर में द्विदलीय व्यवस्था के बारे में बताया जाता है। चैप्टर की स्टार्टिंग यहाँ से है, इससे पहले आपको कुछ भी नहीं पढ़ना है। अगर आप किताब से पढ़ रहे हैं वो कोई काम का नहीं है, जो एग्जाम में क्वेश्चन बनेंगे वो यहाँ से बनेंगे। तो देखिए, द्विदलीय प्रणाली किसे कहते हैं? तो द्विदलीय प्रणाली में क्या होगा, दो ही पार्टियां चुनाव में भाग लेंगी। हालांकि कुछ छोटी पार्टियां हो सकती हैं लेकिन उनकी राजनीति में भूमिका जीरो रहेगी। इसे हम द्विपक्षीय प्रणाली भी कहेंगे। दो ही बड़े दल होंगे और सत्ता को प्राप्त करने की होड़ भी इन्हीं के बीच में होगी। एक की सरकार बनेगी और एक विपक्ष होगा। लोकतंत्र हम जब ही कह सकते हैं जब एक मजबूत विपक्ष भी हो। तो द्विदलीय व्यवस्था की सबसे बड़ी खास बात यह है कि इसमें जो पार्टी की, जिस पार्टी की सरकार बनती है वो बहुमत से बनती है, मेजोरिटी से बनती है, गठबंधन नहीं होता। और सेकंड वन पॉजिटिविटी ये होती है, दूसरी विशेषता ये होती है इसकी कि जो विपक्ष होता है वो भी मजबूत होता है, जो सरकार को कंट्रोल में कर कर रखता है। तो इस प्रकार से सत्ता एक दल से दूसरे दल के पास, दूसरे दल से पहले वाले दल के पास आती जाती यहाँ पर रहती है।
ऐसे में क्या होता है, ऐसे में ये होता है कि खुला लोकतंत्र चलता है और कंपटीशन बना रहता है। लाइक that USA, जब हम अमेरिका का उदाहरण देखते हैं तो वहाँ पर दो दलीय प्रणाली है। इसी प्रकार से ब्रिटेन, यहाँ पर भी दो दलीय प्रणाली है। तो दो दलीय प्रणाली में आपका मतलब समझ में आ चुका है कि यहाँ पर दो विचारधाराएं होंगी, दोनों इस विचारधारा के आधार पर दो पार्टियां बनेगी और दोनों पार्टियां अपनी अपनी विचारधारा के लोगों को अपने साथ जोड़ने का प्रयास करेंगी। ऐसे में जिस पार्टी के सबसे ज़्यादा वोट मिलेंगे उस पार्टी की सरकार बनेगी और दूसरी वाली पार्टी विपक्ष में बनेगी। लेकिन यहाँ पर लगातार एक ही पार्टी का शासन नहीं रहता, बार बार दोनों पार्टियों की सत्ता आती जाती रहती है, जैसे कि अमेरिका और ब्रिटेन में। यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल दिए हैं जो कि यही बताने का प्रयास कर रहे हैं। जैसे कि 1980 के दशक में सोशल एंड लिबरल डेमोक्रेटिक जो पार्टी थी और यूके में लेबर एवं कंजर्वेटिव जो पार्टी थी, इनके बीच में लगातार कंपटीशन चला, जो कि द्विदलीय प्रणाली का एक अच्छा उदाहरण है। इसी प्रकार से यूएसए में दो पार्टी, एक डेमोक्रेटिक पार्टी और एक रिपब्लिकन पार्टी, इन दोनों की विचारधाराएं अलग-अलग हैं और समय के हिसाब से दोनों की सरकारें आती रहती हैं और अपने अपने नागरिकों की पसंद के हिसाब से एक विकल्प देती हैं। तो I hope से द्विदलीय प्रणाली के बारे में अगर कुछ भी आता है तो हम कर देंगे। लेकिन द्विदलीय प्रणाली की एक आलोचना भी की जाती है कि इसमें क्या हो जाता है, कई बार पार्टियां ना अपनी जीत और हार के बारे में पहले से जागरूक होती हैं। चुनाव से पहले ही कई बार पता चल जाता है कि उनका समर्थन कितना है। ऐसे में भ्रष्टाचार ना कई बार बहुत हद तक फैल जाता है। खरीद फरोख्त जैसी नीतियां बड़े पैमाने पर हो सकती हैं। यूएसए और यूके में इस प्रकार की कई बार घटनाएं देखी जा चुकी हैं। कई बार इसमें दो दलीय प्रणाली में राजनीतिक हिंसा भी हो जाती है, क्योंकि दूसरी वाली पार्टी अपनी सत्ता छोड़ने के लिए तैयार नहीं है। करंट एग्जांपल देता हूँ मैं आपको, जब अमेरिका में चुनाव हुए थे, जो बाइडेन जीते थे, तो डोनाल्ड ट्रंप ने सत्ता आसानी से नहीं छोड़ी थी। उनका मानना था कि चुनाव में कहीं ना कहीं गड़बड़ी हुई है, लेकिन आखिरकार उन्हें सत्ता छोड़नी पड़ी। लेकिन इतने शर्मनाक तरीके से उन्होंने सत्ता जो छोड़ी, जहां संसद तक में हमला हुआ। तो द्विदलीय प्रणाली की ये बड़ी समस्या है। कई बार एक पार्टी इतनी ज़्यादा ईगोइस्ट हो जाती है कि वो सत्ता छोड़ना ही नहीं चाहती। आगे है ढाई दलीय प्रणाली। अब देखिए ये एक नई चीज़ है, आप कहेंगे ढाई दलीय कैसे हो सकते हैं। देखो इसमें ना क्या होगा, दो बड़े दल होंगे जो कि 80 से 90 परसेंट वोटिंग लेंगे, लेकिन एक तीसरा दल होगा जो बहुत छोटा दल होगा, लेकिन जो जो दो बड़े दल होंगे ना उनमें से किसी की सरकार नहीं बन पाएगी। जो दो बड़े दल होंगे उनमें से किसी की सरकार नहीं बन पाएगी। सपोज that एक दल है ए और एक दल है बी, और दोनों ही चुनाव में जीत रहे हैं, लेकिन मेजोरिटी किसी को नहीं मिल रही है, बहुमत किसी को नहीं मिल रहा। ऐसे में वो तीसरे दल पर निर्भर है कि वो उन्हें समर्थन देगा तब उनकी सरकार बन पाएगी। तो तीसरा दल एक किंग मेकर है। तीसरा दल जिसको सपोर्ट करेगा, अगर दल ए को सपोर्ट करेगा तो दल ए जीतेगा और दल बी को सपोर्ट करेगा तो दल बी जीतेगा, और अगर वो किसी को सपोर्ट नहीं करेगा तो चुनाव दोबारा होंगे। तो इस प्रकार की स्थिति को हम ढाई दलीय प्रणाली कहते हैं।
बहुत सारे देशों में ऐसा है कि किसी भी पार्टी को मेजोरिटी नहीं मिल पाती है, ऐसे में वो एक छोटे से दल जो खुद कभी सरकार नहीं बना पाएगा, लेकिन वो उस पर निर्भर है, उनके दम पर बड़े दलों की सरकार बनती है। तो जहाँ पर भी ऐसा होगा वहाँ पर कौन सी प्रणाली होगी? ढाई दलीय प्रणाली। तो बात समझ में आई आपको ढाई दलीय प्रणाली में क्या होगा? यहाँ पर यही लिखा है कि दो प्रमुख दल होंगे जो कि एक छोटे से दल पर निर्भर होंगे। ढाई दलीय व्यवस्था ऐसी होगी जिसमें मुख्य दलों को 80 से 90 परसेंट सीटें मिलेंगी, ठीक है, लेकिन फिर भी मेजोरिटी नहीं मिल पाएगी। ऐसे में वो तीसरे दल के समर्थन पर निर्भर करेंगे कि किसकी सरकार बनेगी। एग्जाम्पल यहाँ पर जर्मनी का दिया गया है कि जर्मनी में एक पार्टी थी फ्री डेमोक्रेटिक पार्टी, ये किंग मेकर का काम करती थी। इसके पास चुनाव का समर्थन तो नहीं होता था, ते, केवल तेरह परसेंट सीटें मिल पाती थी, लेकिन फिर भी इसी पार्टी का बंदा चांसलर बनता था। क्यों? क्योंकि ये जिस पार्टी को समर्थन देगा उस पार्टी से पहले ही कहेगा कि मुझे भाई ये इस मंत्री का पद चाहिए, अगर आप मुझे देते हो तो मैं आपको समर्थन दूंगा, नहीं तो मैं दूसरी पार्टी को दूंगा। तो ऐसे में जो छोटी वाली पार्टी है ये भी सत्ता में आ जाती थी, भले ही इसको इतनी सीटें ना मिली हों। तो इस प्रकार की व्यवस्था आपको कहीं पर भी मिलेगी तो कौन सी होगी? ढाई दलीय प्रणाली। अब देखिए बहुदलीय प्रणाली, जैसा कि मैंने इस यहाँ पर एग्जाम्पल आपको बताया था भारत। बहुदलीय प्रणाली में ना बहुत सारे दल होंगे और ये माना जाएगा कि सच्चा लोकतंत्र वहीं पर है जहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की भागीदारी हो, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की भागीदारी जब भी हो सकती है जब हर एक विचारधारा अपनी राजनीतिक पार्टी का निर्माण कर सके और सत्ता प्राप्ति में होड़ मचा सके। यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल भी दिए गए, जैसे नीदरलैंड, स्विट्जरलैंड, फ्रांस, इटली। कह रहा है स्विट्जरलैंड में नौ राजनीतिक दल हैं जिनमें से चार को बहुमत मिल जाता है और बाकी जो है वो गठबंधन में अपनी अपनी भूमिका निभाते रहते हैं। ऐसी फ्रांस और इटली की बात की जाए तो देखो बहुदलीय प्रणाली की सबसे बड़ी समस्या पता क्या है? बहुदलीय प्रणाली की सबसे बड़ी समस्या यह है, इसमें सरकार मेजोरिटी में नहीं बन पाती है, तो सरकारें ना समय से पहले गिर जाती हैं। जैसे कि अभी आपने महाराष्ट्र में देखा होगा, सरकार समय से पहले गिर गई। तो गठबंधन की सरकारें लंबे समय तक काम नहीं कर पाती। भारत में 1990 से लेकर 2000 तक के बीच के अगर राजनीतिक आंकड़े देखोगे ना आप, तो इस 10 साल में छह प्रधानमंत्री बने हैं। ऐसे ही ये बोल रहा है कि 1944 से लेकर 1958 तक 26 सरकारें बनी है फ्रांस में। इटली में 38 सरकारें बनी हैं 48 से 75 के बीच में। यानी कि सरकारें बनती हैं वो अपना टाइम पीरियड पूरा नहीं कर पा रही, पहले ही उनसे क्या कर लिया जाता है, गठबंधन छीन लिया जाता है। तो दो या दो से अधिक दल मिलकर जब सरकार बनाते हैं तो उसे गठबंधन की सरकार कहते हैं। लेकिन इस सरकार की सबसे बड़ी कमी यही है कि ये सरकारें अपना टाइम पीरियड पूरा नहीं कर पाती, पाँच साल का कार्यकाल पूरा नहीं कर पाती, उससे पहले इनमें मनमुटाव शुरू होता है और सरकारें पहले ही गिर जाती हैं। तो इस प्रकार की व्यवस्था जहाँ भी आपको देखते हो वहाँ बहुदलीय प्रणाली, जहाँ तीन या तीन से अधिक दल होते हैं उस देश की प्रणाली को हम बहुदलीय प्रणाली कहेंगे। पहले आप इसकी विशेषता बताएंगे कि बहुदलीय प्रणाली लोकतांत्रिक रूप को साकार करती है, यहाँ पर बड़े पैमाने पर जन समर्थन होता है, जनता अपनी आकांक्षाओं के हिसाब से राजनीतिक पार्टियों को वोट देती है। लेकिन इस प्रणाली की सबसे बड़ी समस्या यह है कि सरकारें अस्थिर होती हैं, सरकारें फिक्स नहीं होती हैं, समय से पहले गठबंधन टूट जाते हैं, ऐसे में देश पर बेमतलब का चुनावी बोझ बढ़ता है। एग्जाम्पल के लिए आप जर्मनी का एग्जाम्पल देंगे, इटली का एग्जाम्पल देंगे, भारत का एग्जाम्पल देंगे।
ठीक है भाई, तो बहुदलीय प्रणाली के बारे में बता देंगे, आप यहाँ से यहाँ तक पढ़ेंगे तो बहुदलीय प्रणाली के बारे में यही बताया जाएगा। तो एक दलीय प्रणाली हो गई, द्विदलीय प्रणाली हो गई, बहुदलीय प्रणाली। अब देखिए, इसने पहले चैप्टर में द्विदलीय प्रणाली बताया, ढाई दलीय प्रणाली बताया और बहुदलीय प्रणाली बताया। अब चैप्टर में एक दलीय प्रणाली बताएंगे, जबकि सबसे पहले इन्हें एक दलीय प्रणाली ही बतानी चाहिए थी, बट कोई बात नहीं। तो एक दलीय प्रणाली वो होगी जहां पर एक ही पार्टी, केवल एक ही पार्टी सत्ता में होगी, जैसे कि चाइना, रशिया। यहाँ पर अन्य पार्टियों का ना चुनाव लड़ने का अधिकार ही नहीं होगा। पार्टियां तो बन सकती हैं, वो अपनी विचारधारा तो रख सक-, रख सकती हैं, लेकिन चुनाव नहीं लड़ सकती। यानी कुल मिलाकर यहाँ पर तानाशाही होगी, जनता के पास कोई विकल्प नहीं होंगे। छोटे दलों को चुनाव लड़ने की अनुमति ही नहीं है च-, चाइना में। केवल कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना ही राजनीति में शासन करेगी। कहने के लिए देश डेमोक्रेटिक होते हैं, कहने के लिए देश भारत जैसे देशों को उपदेश देते हैं, लेकिन इनकी खुद की डेमोक्रेसी कितनी अच्छी है इसके बारे में हम पढ़कर ही अंदाज़ा लगाया जा सकता है। तो एक दलीय प्रणाली की लेकिन फिर भी कुछ विशेषताएं होती हैं, जैसे यहाँ पार्टी सिस्टम बड़ा ज़बरदस्त होता है, यहाँ पर सरकारें स्थिर होती हैं, जनता पर अंकुश होता है और डिसीजन मेकिंग पावर अच्छे से हो जाती है। उन्हें विपक्ष वगैरह का कोई चिंता नहीं होती, जो सरकार डिसीजन लेना चाहे इंस्टेंट डिसीजन ले सकती है। लेकिन द्विदलीय प्रणाली, बहुदलीय प्रणाली में विपक्ष ना राजनीति में टांग अड़ाता है और ऐसे में सरकार अपनी जो भावनाएं हैं वो पूरी तरीके से व्यक्त नहीं कर पाती। लेकिन जब एक दलीय प्रणाली होती है तो सरकार इंस्टेंट डिसीजन लेती है और वो जैसा मर्जी वैसा चाहे रूल रेगुलेशन तय कर सकती है। लेकिन कमी क्या है एक दलीय प्रणाली की कि ये तानाशाही भी हो सकती है और जनता की आकांक्षाओं को ध्यान में नहीं रखती है। एग्जाम्पल के लिए चीन, क्यूबा, इरिट्रिया, लाओस, उत्तर कोरिया, सीरिया, तुर्कमेनिस्तान और वियतनाम में एक दलीय प्रणाली है, और वो भी कैसी, तानाशाही वाली। तो एक दलीय प्रणाली क्या है, द्विदलीय प्रणाली क्या है, ढाई दलीय प्रणाली क्या है, ये सब आप कर देंगे। अब बात आती है कि प्रभावी दल प्रणाली क्या है। तो देखिए, प्रभावी दल प्रणाली में पता क्या होगा, बहुत सारी पार्टियां होंगी लेकिन एक ही पार्टी लंबे समय तक शासन करेगी। यहाँ पर हम एग्जाम्पल देंगे भारत का। जैसे भारत 1947 में आज़ाद हुआ और पहली बार चुनाव हुए 1952 में। तो जब भारत 1952 में पहली बार चुनाव हुए तो कांग्रेस जीती, 57 में भी कांग्रेस जीती, 62 में भी कांग्रेस जीती, 67 में भी कांग्रेस जीती, 71 में भी कांग्रेस जीती, 77 में कांग्रेस पहली बार हारी, लेकिन 80 में फिर से कांग्रेस जीती। यानी कि आज़ादी के बाद लगभग 40 सालों तक कांग्रेस का एक तरफा दबदबा रहा। लेकिन और पार्टियां भी चुनाव लड़ती थीं, उनकी भी सीटें आती थीं, उन्हें चुनाव लड़ने के लिए मना नहीं था। तो जब इस प्रकार से कोई एक पार्टी ही लगातार राजनीति में अपना प्रभाव रखे जबकि अन्य पार्टियां भी चुनाव लड़ें, चुनाव लोकतंत्र तरीके से होते हैं, चुनाव स्वतंत्र तरीके से होंगे, तो हम कहेंगे इस देश में ना प्रभावी दल प्रणाली है।
कई बार राजनीतिक विज्ञानी ना कुछ विचारक एक दलीय प्रणाली और प्रभावी दल प्रणाली को एक ही कह, कह देते हैं कि एक दलीय प्रणाली और प्रभावी दल प्रणाली बात एक ही है, लेकिन ऐसा नहीं है। एक दलीय प्रणाली में क्या होगा, एक ही पार्टी चुनाव लड़ेगी, अन्य दलों को चुनाव लड़ने का अधिकार नहीं होगा। जबकि प्रभावी दल प्रणाली में अन्य दल भी चुनाव लड़ेंगे, लेकिन जो मेजोरिटी है, जो बहुमत है, जो जनता का समर्थन है, वो एक ही दल को हर बार मिलेगा। प्रभावी दल प्रणाली लोकतांत्रिक रूप से होगी, जबकि एक दलीय प्रणाली लोकतांत्रिक रूप से नहीं होगी। प्रभावी दल प्रणाली में अल्पसंख्यक का गठबंधन बनेगा, लेकिन एक दलीय प्रणाली में अल्पसंख्यकों का कोई भी ध्यान नहीं रखा जाएगा। एक दलीय प्रणाली में राजनीतिक स्थिति बहुत कमजोर होगी, सिर्फ तानाशाह ही तानाशाह होगा, जैसे कि अफ्रीका के देश है चाड, कैमरून, यहाँ पर तानाशाही है, जिसकी वजह से अन्य राजनीतिक दल भागीदारी ही नहीं कर पाते बेचारे। लेकिन भारत की बात की जाए तो कांग्रेस 1947 से 1977 तक सबसे बड़ी पार्टी थी। इसी प्रकार से जापान, जहाँ पर लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी यानी कि एलडीपी लगभग 54 सालों तक इसने शासन किया था। इसी प्रकार से स्वीडन, जहाँ पर सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी ने 1932 से लेकर 1976 तक लगातार शासन किया था। इसका मतलब ये नहीं कि इन्हीं पार्टियों ने शासन किया, और भी पार्टियों ने चुनाव में भाग लिया, लेकिन वो जन समर्थन हासिल नहीं कर पाई। तो ये लोकतंत्र के हिसाब से प्रभावी दल प्रणाली, बहुत सारे दल यहाँ पर हो सकते हैं, दो भी हो सकते हैं, तीन भी हो सकते हैं, पाँच भी हो सकते हैं, बट क्या होगा, हर दल को पूरा पूरा मौका मिलेगा, लेकिन पार्टी एक ही जीतती जाएगी। तो हम क्या कहेंगे, कौन सिस्टम है, प्रभावी दल प्रणाली है। तो अगर क्वेश्चन आ गया प्रभावी दल प्रणाली और एक दलीय प्रणाली में अंतर स्पष्ट करो तो आप कर देंगे। इसके बाद आता है कि संस्थागत बनाम गैर संस्थागत दल प्रणाली क्या है। तो देखिए, संस्थागत और गैर संस्थागत जो प्रणाली है, इसकी विशेषताएं ये हैं कि जो संस्थागत प्रणाली होगी ना, इसमें शासन जो होगा स्थिर होगा, पार्टियाँ स्थायी होंगी, ये नहीं कि आज नई पार्टी आ रही है कल वो आ रही है, ऐसा नहीं। ये समाज से जुड़े हुए दल होंगे, अधिक से अधिक इकोनॉमी डेवलपमेंट को बढ़ावा देने की बात करेंगे, सरकारी नीतियाँ बनाएँगे और जनता के प्रति जवाबदेह होंगे, जनता की मांगों को पूरा करने के लिए काम करेंगे। जहाँ पर ये सब चीज़ें मिले तो हम कहेंगे कैसी प्रणाली है, संस्थागत। जबकि गैर संस्थागत प्रणाली पता क्या होगा, आज एक पार्टी आ रही है वो चली जाएगी, कल को दूसरी पार्टी आ रही है, इसे हम कहेंगे अनमैच्योर पॉलिटिक्स। ये नए नए देश जो आज़ाद होते हैं, जिन्हें लोकतंत्र का अनुभव नहीं होता, यहाँ पर ऐसी ऐसी ही पार्टियाँ पाई जाती हैं। जैसे कि एक देश है new Papua Guinea, Papua New Guinea, यहाँ पर क्या हुआ, कोई भी प्रधानमंत्री आज तक अपना काम ही पूरा नहीं कर पाया है पाँच साल। तो ऐसे में जहाँ पर राजनीति अस्थिर रहती है, पाकिस्तान जैसे देशों में राजनीति अस्थिर रहती है, तो हम कहेंगे यहाँ पर अनमैच्योर पॉलिटिक्स है, गैर संस्थागत दल प्रणाली है, कभी सैनिक शासन, कभी दलीय प्रणाली, कभी कुछ कभी कुछ। जबकि जो मैच्योर प्रणाली है वहाँ पर लगातार सरकारें स्थिर होंगी, संस्थागत होंगी।
आगे चैप्टर में लास्ट पैराग्राफ ये है कि एक दलीय व्यवस्था में यानी कि पार्टी सिस्टम को प्रभावित करने वाले कारक क्या हैं, यानी कि कहीं पर एक दलीय प्रणाली है तो क्यों है, द्विदलीय प्रणाली है तो क्यों है, बहुदलीय प्रणाली है तो क्यों है, या ढाई दलीय प्रणाली है तो क्यों है। तो देखिए, एक व्यवस्था में दल को जो प्रभावित करने वाले कारक होते हैं, ये सबसे पहला ये होता है कि उस देश का चुनावी सिस्टम क्या है। जैसे कि हमारे देश का चुनावी सिस्टम है, जो सबसे आगे वही जीते प्रणाली, यानी कि एक क्षेत्र से बहुत सारे लोग चुनाव में खड़े होंगे, किसी एक को सबसे ज़्यादा वोट मिलेंगे, जिस बंदे को वोट सबसे ज़्यादा मिलेंगे वो क्या होगा, उस सीट से दावेदार हो जाएगा। जबकि किसी देश में समानुपातिक प्रणाली है, जो कि चैप्टर नंबर सेवन में बताया जाएगा। तो किसी देश का चुनावी सिस्टम क्या है, सबसे पहले उस क्षेत्र की दलीय व्यवस्था को प्रभावित करता है। अगर चुनावी सिस्टम तानाशाह है तो एक ही दलीय प्रणाली होगी, लेकिन चुनावी प्रणाली अच्छी है लोकतांत्रिक तरीके से तो बहुदलीय भी हो सकती है, द्विदलीय भी हो सकती है। इसके अलावा उस देश की सामाजिक और सांस्कृतिक विविधताएं कैसी हैं। अगर किसी देश का ने अपना एक धर्म घोषित कर रखा है, किसी देश में एक धर्म के ज़्यादातर लोग रहते हैं, तो वहाँ पर एक पार्टी शासन भी चल जाएगा। लेकिन किसी दल में, किसी देश में बहुत सारे धर्म हैं, बहुत सारी जाति हैं, बहुत सारी भाषाएं हैं, विभिन्न क्षेत्रों के लोगों की अपनी अपनी आकांक्षाएं हैं, तो यहाँ पर एक पार्टी से शासन नहीं चलेगा, क्योंकि हर एक व्यक्ति को ये लगेगा कि हमारी जो विकास है वो हमारे ही लोग कर सकते हैं, इसलिए हमें अपनी पार्टी बनानी चाहिए। भारत में सबसे ज़्यादा पार्टियां बनने का यही कारण है। तो जिस देश की सामाजिक सांस्कृतिक विविधता जैसी होगी वैसी वहाँ पर दलीय प्रणाली भी होगी। इसी प्रकार से हम ये देखेंगे किसी देश का संवैधानिक संरचना कैसी है, वहाँ का संविधान लोगों को क्या-क्या अधिकार दे रहा है और वहाँ का संविधान सरकार का निर्माण कैसे करवाने की बात कर रहा है। यानी कि उस देश में अध्यक्षात्मक प्रणाली है जैसे कि अमेरिका, या फिर उस देश में अर्ध अध्यक्षात्मक प्रणाली है जैसे कि श्रीलंका, या उस देश में संसदीय प्रणाली है जैसे कि भारत। इसके लिए आप मेरी पिछले चैप्टर की वीडियो देखिए तो आपको ये पैराग्राफ और भी अच्छे समझ में आएगा कि एक पॉलिटिकल सिस्टम में दलों को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से हो सकते हैं। तो लेक्चर यदि आपको समझ में आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। इसके अलावा आगे भी हमारी पढ़ाई सुचारू रूप से बनी रहे, इसके लिए लगातार अपना समर्थन हमें देते रहिए। तो यहाँ पर यही बताया जाएगा कि एक व्यवस्था में दलों को प्रभावित करने वाले कारक में चुनावी सिस्टम हो गया, उस देश की सामाजिक सांस्कृतिक विविधताएं हो गई, उस देश का संवैधानिक ढांचा कैसा है ये चीज़ हो गई, और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उसकी विदेश नीति कैसी है। ये सारी चीज़ें एक सिस्टम में दलीय व्यवस्था को प्रभावित करती हैं। अगर आप चौथा चैप्टर पढ़ लेते हैं और पांचवा एक साथ, तो ये दोनों चीज़ें आपके एक साथ कवर हो जाएगी। आई होप सो आपको ये लेक्चर समझ में आ रहे हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। चैप्टर यहीं खत्म होता है। इसके बाद चैप्टर में एक निष्कर्ष दिया हुआ है।